तो दोस्तों इस साल जो ipl वो काफ़ी ज़्यादा रोमांचक हमें देखने को मिल रहा था और एक से बढ़कर एक मुकाबले में देखने को मिल रहे थे। लेकिन दोस्तों कोरोना की कंडीशंस की वजह से यहाँ पर पूरा ipl ही पोस्टपोन करना पड़ गया। लेकिन दोस्तों इस साल टीम rcb ने तबाही मचाई हुई थी और दोस्तों काफ़ी खतरनाक इनका प्रदर्शन हमें देखने को मिल रहा था। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पर टीम rcb को लेकर। दरअसल दोस्तों टीम rcb ने अचानक ही यहाँ पर मुंबई इंडियंस के साथ एक बहुत ही बड़ा ट्रेड कर लिया और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर हर्षल पटेल ने भी यहाँ पर टीम rcb को एक बहुत ही बड़ा बयान दे दिया। और दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर IPL 2021 को लेकर एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आ गई है। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको इन सभी खबरों के बारे में विस्तार से नॉलेज देने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है सभी rcb के फैंस के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी हैं rcb के एक बड़े वाले फैन और वेट कर रहे हैं IPL 2021 का, तो कर दीजिए हमारी वीडियो को एक लाइक और ipl जुड़ी और छोटी बड़ी खबर सबसे पहले पाने के लिए वीडियो के नीचे से Cric Tric को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो दोस्तों बात करूं आज की हमारी पहली बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है हर्षल पटेल की तरफ से। दरअसल दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर हर्षल पटेल को इसी साल यहाँ पर दोस्तों टीम rcb ने अपनी टीम में ट्रेड किया था। और दोस्तों आपको बता दूं कि ipl जो है पोस्टपोन हो चुका है, लेकिन दोस्तों अभी-अभी यहाँ पर हर्षल पटेल ने अपने एक्सपीरियंस को अपने बयान के जरिए बताया यहाँ पर टीम rcb के लिए। दोस्तों का कहना है कि जब यहाँ पर टीम rcb ने उनको यहाँ पर ट्रेड किया था तो कप्तान विराट कोहली ने उनको मैसेज किया कि यहाँ पर welcome back. और दोस्तों इसी के साथ आपको बता दूं कि यहाँ पर बयान में कहा है कि यहाँ पर विराट कोहली ने मुझे हर तरह की फ्रीडम दी और यहाँ पर मुझे पूरी तरह से इस्तेमाल करने की पूरी कोशिश की और मुझे अच्छा भी लगा और एक अच्छा सा वातावरण मुझे देखने को मिला यहाँ पर टीम rcb के अंदर पहले की तुलना में। यहाँ पर हर कोई काफ़ी यहाँ पर अच्छे तरीके से बर्ताव करता है और इसी के साथ मुझे यहाँ पर काफ़ी अच्छी फ्रीडम दी गई। और इसी के साथ यहाँ पर कप्तान विराट कोहली का जो व्यवहार था मेरे संग, उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिला है। और भले यहाँ पर किसी भी मुकाबले में मेरा अच्छा प्रदर्शन जाए या ना जाए, हर किसी ने मुझे सपोर्ट किया और इसी कारण मैं शायद इतना अच्छा प्रदर्शन कर पाया हूँ। हालांकि यहाँ पर भी जो ipl है पोस्टपोन चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर कोई भी कमी, कोई भी किसी तरह का यहाँ पर सपोर्ट में कमी नहीं दी गई है यहाँ पर टीम rcb ने मुझे। और इसी के साथ यहाँ पर कप्तान विराट कोहली मुझसे यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और ab de villiers की तो जितनी भी तारीफ करूँ उतनी ही कम पड़ेगी। और यहाँ पर बॉलिंग कोच भी काफ़ी अच्छे हैं और यहाँ पर टीम rcb ने इस साल काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन भी किया है और ऐसे ही करेगी आने वाले मुकाबलों के अंदर, क्योंकि जो ipl वो कैसे भी करके होकर ही रहेगा। और मैं आने वाले ipl के मुकाबलों के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर ipl के अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पर अपने बयान के जरिए हर्षल पटेल ने व्यक्त किया है। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग आपके ओपिनियन है दोस्तों नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों वही बात करूं आज की हमारी दूसरी बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है IPL 2021 को लेकर। दरअसल दोस्तों आपको बता दूं कि कल यहाँ पर बीसीसीआई ने एक बहुत ही बड़ी मीटिंग की थी और दोस्तों आपको बता दूं इस मीटिंग के अंदर यहाँ पर दोस्तों IPL 2021 के वेन्यू को लेकर यहाँ पर काफ़ी बड़े फैसले लिए गए हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर श्रीलंका ने भी यहाँ पर IPL 2021 के बचे हुए 31 मुकाबलों को होस्ट करने का ऑफर यहाँ पर बीसीसीआई को दिया था। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर बीसीसीआई ने यहाँ पर श्रीलंका को एक सुटेबल वेन्यू नहीं माना है। और दोस्तों आपको बता दूं कि अब जो विकल्प यहाँ पर बीसीसीआई के सामने बचे हैं उनमें शामिल है एक तो दोस्तों यहाँ पर यूएई और दूसरे यहाँ पर इंग्लैंड। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर यूएई के अंदर पिछले साल भी ipl जो है काफ़ी सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट करवाया गया था। लेकिन दोस्तों इस साल जो चांसेस बन रहे हैं वो सबसे ज़्यादा बन रहे हैं यहाँ पर इंग्लैंड के अंदर के लिए, क्योंकि दोस्तों यूएई के अंदर तीन यहाँ पर हमें स्टेडियम देखने को मिलते हैं, वह इंग्लैंड के अंदर हमें चार यहाँ पर स्टेडियम देखने को मिलते हैं। लेकिन इसी के साथ एक बेनिफिट ये मिलेगा कि यहाँ पर जो इंग्लैंड के अंदर हमें यहाँ पर कोविड के केसेस है वो बिल्कुल ही ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं, ना के बराबर है। और इसी के साथ यहाँ पर यही फ़ायदा होगा कि यहाँ पर क्राउड के साथ हमें यहाँ पर इंग्लैंड में यहाँ पर जो ipl है देखने को मिल सकते हैं, जो कि यहाँ पर बीसीसीआई को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देगा। क्योंकि अगर ipl नहीं हो पाता तो यहाँ पर ढाई हज़ार करोड़ का लगभग लगभग नुकसान हो जाएगा बीसीसीआई को, और बीसीसीआई ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहेगी। और ऐसी कंडीशन में आपको इंग्लैंड में यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबल जो ipl है वो होते हुए दिखाई देंगे। अब बात आती है यहाँ पर विंडो को लेकर, तो दोस्तों यहाँ पर बीसीसीआई के सामने दो विंडो अवेलेबल है। एक दोस्तों यहाँ पर 22 जून से लेकर 5 अगस्त तक का यहाँ पर जो विंडो है बिल्कुल खाली है। और इसी के साथ वही बात करूँ दूसरे यहाँ पर विंडो के बारे में, तो दोस्तों ये है सितंबर अक्टूबर का। लेकिन दोस्तों सितंबर अक्टूबर के महीने में न्यूजीलैंड की सीरीज रहेगी पाकिस्तान के खिलाफ, और ऐसे में न्यूजीलैंड के बहुत से खिलाड़ी जो है अनअवेलेबल रहेंगे। और ऐसी कंडीशन में दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर अगले महीने में यहाँ पर जून जुलाई के महीने में ही हमें ipl जो है मोस्ट प्रोबेबल होते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर ipl जो है वो कहाँ पर होना चाहिए और कौन सा विंडो सही रहेगा, आपके जो भी ओपिनियन होंगे इसके रिगार्डिंग हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए। तो दोस्तों वही बात करूं आज की हमारी तीसरी और आखिरी सबसे बड़ी खबर के बारे में, तो दोस्तों ये निकलकर सामने आ रही है एक बहुत ही बड़े ट्रेड को लेकर। दरअसल दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर स्कॉट कुगलेगन को यहाँ पर मुंबई इंडियंस के कैंप से यहाँ पर बबल टू बबल ट्रांसफर किया गया था यहाँ पर टीम rcb के कैंप के अंदर, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर टीम rcb ने केन रिचर्डसन की रिप्लेसमेंट के तौर पर यहाँ पर स्कॉट कुगलेगन को अपनी टीम में शामिल किया था। लेकिन दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर टीम rcb के पास इस साल जो है गेंदबाजी की कोई भी समस्या नहीं दिखाई दे रही है। और दोस्तों इसी के साथ आपको बता दूं कि यहाँ पर स्कॉट कुगलेगन के लिए कोई भी यहाँ पर स्लॉट खाली नहीं बचता है टीम rcb की अगर प्लेइंग इलेवन बनाई जाती है। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पर टीम rcb ने एक बहुत ही अहम फैसला लिया है। दरअसल दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर Chris Lynn को अभी बिल्कुल ही साफ तौर से तय हो चुका है कि यहाँ पर दोस्तों उनको जो मुंबई इंडियंस के प्लेइंग इलेवन होगी उनमें मौके नहीं मिलेंगे। पहले मुकाबले मौका मिला था और दोस्तों उनका काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन भी हमें देखने को मिला था। हालांकि दोस्तों रोहित शर्मा उनकी गलती की वजह से आउट हुए थे, रन आउट हुए गए थे। और उनके बाद यहाँ पर दोस्तों क्विंटन डिकॉक की हमें लगातार दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर ओपनिंग के तौर पर मुंबई इंडियंस की तरफ से।
और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर टीम rcb ने एक बहुत ही बड़ी ट्रेड करने की बातचीत यहाँ पर मुंबई इंडियंस के साथ स्टार्ट कर दी है। और दोस्तों ये है वो स्कॉट कुगलिन को ट्रेड करना चाहते हैं यहाँ पर मुंबई इंडियंस के अंदर और मुंबई इंडियंस से यहाँ पर Chris Lynn को अपनी टीम में शामिल करना चाहते हैं। दरअसल दोस्तों यहाँ पर टीम rcb के पास गेंदबाजी की समस्या भले ना हो, लेकिन यहाँ पर ओपनिंग पेयर की समस्या है और यहाँ पर कप्तान विराट कोहली जहाँ तक देखा जा रहा है ओपनिंग के लिए सूटेबल नहीं बैठ रहे हैं। और ऐसी कंडीशन में अगर यहाँ पर Chris Lynn आ जाते हैं तो देवदत्त पडिक्कल के साथ बेहतरीन शुरुआत कर सकते हैं यहाँ पर टीम rcb के लिए। और ऐसी कंडीशन में यहाँ पर दोस्तों ट्रेड को लेकर बातचीत स्टार्ट हो गई है। हालांकि अभी ऑफिशियल अपडेट जो आना है वो बाकी है। और दोस्तों जैसे इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है, कैसी भी अपडेट आती है, तो मैं सबसे पहले आपको अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना। ये थी हमारी ओवरऑल वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको आज की यहाँ पर टीम rcb से जुड़ी सभी बड़ी खबरों के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। हालांकि अभी ऑफिशियल अपडेट जो आना है वो बाकी है। और दोस्तों जैसे इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है, कैसी भी अपडेट आती है, तो मैं सबसे पहले आपको अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना। ये थी हमारी ओवरऑल वीडियो। इस वीडियो में मैंने आपको आज की यहाँ पर टीम rcb से जुड़ी सभी बड़ी खबरों के बारे में बता दिया है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा।